नमस्कार, मैं हूं आर के रैना और आप देख रहे हैं health coach. Health coach रोग और इलाज की सही जानकारी देता है, वो भी देश के जाने माने एक्सपर्ट्स के द्वारा। पिछले एपिसोड से हमारे साथ जुड़े हैं देश के प्रसिद्ध consultant manipulative physiotherapist doctor Abhishek Pratap. Doctor Abhishek अभी तक 4000 से भी ज़्यादा रोगियों का सफल इलाज कर चुके हैं, जिसमें बॉलीवुड की कई नामी गिरामी हस्तियां भी शामिल हैं। Doctor Abhishek Indraprastha physiotherapy rehabilitation centre और Indraprastha spine manual therapy centre के डायरेक्टर हैं। अपनी विशिष्ट सेवाओं के लिए कई अवार्ड से सम्मानित किए जा चुके हैं, जिसमें समाज रत्न सम्मान, best physiotherapist of Delhi, ICPT AIIMS से सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन अवार्ड भी शामिल है। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे शो health coach में।
Thank you.
सो, आज का जो विषय हमने चुना है वो sciatica है। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा और दर्शक भी जानना चाहेंगे कि ये रोग है क्या, sciatica बेसिकली इसमें बहुत सारे मरीज आ रहे हैं आजकल।
<clears throat> Thank you Raina ji inviting me again. जो आज का टॉपिक लिया है sciatica, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो आज की डेट में सबसे ज़्यादा जो है प्रॉब्लम्स लो, लोगों के अंदर ये हैं और वो कई सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो उसका एक सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन है।
कैसे ना, हाँ।
तो sciatica जो है वो एक साइन है, एक न्यूरोलॉजिकल सिम्टम है और इसको हम बहुत ही सिंपल भाषा में अगर समझना चाहें तो this is the secondary complications for disc compression, secondary complications for scoliosis deformity, secondary complications for up slip down slip जो बेस लाइन डिस्टर्बेंस हो जाती है, और Piriformis muscles होती है वो कभी पिंच करती है जिसकी वजह से वो नर्व का जो इरिटेबिलिटी आती है वो भी sciatica के उसमें काउंट किया जाता है।
सिम्टम है, एक कंडीशन नहीं है। जी
तो sciatica जो है वो एक नर्व है, sciatic एक नर्व है। जब वो कभी किसी बोन से दबती है, डिस्क से दबती है या किसी मसल से दबती है तो उसके बाद जो सिम्टम्स हमें महसूस होते हैं that is called sciatica. इसको कई सारे नाम हैं इसके, sciatic neuritis, sciatic neuralgia, lumbar radiculopathy.
जी।
तो ये जो कई नाम हैं ये एक sciatic nerve को कंप्रेस करने की वजह से जो हमें साइन मिल रहे हैं, जिसमें पैरों में पेन होता है, थाई में पेन होता है, back of thigh, front of thigh कभी कभी।
साइड में, नीचे काफ मसल्स में पेन होता है, numbness होती है जो पैरों में चींटियों की तरह कभी कभी तलुओं में महसूस होती है। आफ्टर सम टाइम जब ये लंबे टाइम से ये दबती चली जाती है तो धीरे धीरे पावर लॉस होना शुरू हो जाती है और एट्रोफी हो जाती है मसल्स दोनों। अगर हम देखा जाए तो राइट और लेफ्ट में अगर किसी एक साइड राइट में हो तो राइट लेग की जो मसल्स हैं वीक होती जाती हैं और धीरे धीरे वो लेग पतली हो जाती है और लेटर स्टेज में जाके ये एक बड़ी प्रॉब्लम को जन्म देती है।
जन्म देता है। तो इसके मुख्य कारण क्या है? अब हम समझ गए कि रोग क्या है, ये एक सिम्टम है, एक कंडीशन नहीं है, बीमारी नहीं है, तो इसके क्या मुख्य कारण है?
इसका जो कारण है सबसे ज़्यादा जो आज के टाइम में जो अभी आ रहा है, जिसमें एक सबसे बड़ा है लाइफस्टाइल फैक्टर, जिसमें हम मोस्टली लेडीज़ क्रॉस लेग करके बैठती हैं तो वो हमारी जो बेस लाइन डिस्टर्ब हो जाती है।
जी,
आ, मेल कैटेगरी में जो पीछे वॉलेट रखते हैं जिसकी वजह से हाँ यस, तो उससे जो Piriformis मसल्स पिंच करती है तो मसल से कंप्रेशन आ जाता है एंड इसकी वजह से धीरे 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 हमारी उसमें डिफॉर्मिटी डेवलप होना शुरू हो जाती है, जिससे हम एक तरफ तिरछे होते जाते हैं।
ये बहुत आम प्रॉब्लम है, ऑफिस में बटुआ लगा के ही बैठते हैं, सही बात है जी,
वो एक हमारी स्पाइन के कर्वेचर में एक लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से वो स्कॉलिसिस एक डिफॉर्मिटी है वो डेवलप हो जाती है। एंड उसके बाद जो एक एबनॉर्मल प्रेशर डेवलप होता है स्पाइन में, जिससे वो डिस्क एक तरफ से बल्ज होती है और दूसरी तरफ जाके वो वहाँ पे नर्व को प्रेस करना शुरू कर देती है, जो हमारे लंबर एरिया में पीछे लोअर बैक में जो पांच सेगमेंट से मिलके जो sciatic nerve बनी हुई है, तो वो किसी भी पर्टिकुलर एक सेगमेंट पे जहाँ बल्जिंग हो जाती है और वो वहाँ पे जाके नर्व को पिंच करना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से ये सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं।
बहुत है। तो पेशेंट को सर कैसे समझ में आए कि ये sciatica pain है और इसके क्या मुख्य लक्षण है?
इसमें जो मुख्य लक्षण है जो सबसे ज़्यादा है कि अगर आपको किसी एक लेग में पेन आना शुरू, वैसे तो दोनों में भी आ सकता है, लेकिन मोस्टली एक लेग में पेन आ रहा है, जो हम जैसे ही खड़े होते हैं चलते हैं तो उसकी वजह से वो पैर वेट नहीं ले पाता, पेन आना शुरू हो जाता है।
पेन हो रहा है, रेडिएट होता है, हाँ जी।
पीछे पीछे कभी कभी जो डिस्क जो डीजनरेट कर जाती है, जिसकी वजह से स्पाइनल स्टीनोसिस बन जाता है, जिसमें पीछे से उसका जो कैनाल है वो उसका डायमीटर कम हो जाता है, जिससे भी वो नर्व दबना शुरू हो जाती है। तो जब हम कभी पीछे झुक रहे हैं, पीछे वेट पड़ रहा है तो नर्व दबना शुरू हो गई, या कभी
क्या स्लिप डिस्क भी सर, क्योंकि आपने डिस्क की बात करी है, उससे भी स्लिप डिस्क से नर्व दबती है, उसमें भी sciatica pain का हो सकता है?
डेफिनेटली ये सबसे बड़ा पॉजिटिव फैक्टर है।
हाँ जी
Sciatica that is the secondary complications.
Ji
Slip disc अगर कोई डिफॉर्मिटी हो रही है तो स्लिप डिस्क सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशन में आ जाती है, अदरवाइज मस्कुलर वीकनेस की वजह से भी स्लिप डिस्क हो जाता है। तो स्लिप डिस्क एक प्राइमरी कॉजेटिव फैक्टर में आ गया और उसके बाद जब डिस्क बल्ज होती है, डिस्क जब हर्निएट होती है, तो वो उस जाके न्यूरल कैनाल में जो ग्रूव से जहाँ से वो नर्व निकल रही है उस पर जाके वो उसको पिंच करना शुरू कर देती है।
जी। निकल रही,
और वो जो है नर्व की इरिटेबिलिटी, जो पैरों में शूटिंग पेन आता है, numbness आ जाती है, और जब वेट नहीं ले पाते, किसी किसी पेशेंट का तो एंड्योरेंस केवल दो से तीन मिनट ही होता है, खड़े ही नहीं हो पाते, चल नहीं पाते।
शूटिंग पेन होती है,
तो ये लेटर स्टेज में day by day day by day वो सिम्टम्स बढ़ते जाते हैं और वो लक्षण जो हैं वो काफ़ी उनकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी पे बहुत असर पड़ता है।
असर पड़ता है। ठीक डॉक्टर साहब ये बताएँ कि अब हम जान गए sciatica है क्या, तो हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए घर पे डे टू डे लाइफ में ताकि ऐसी प्रॉब्लम्स ना हो?
Sciatica जैसे कि अभी हमने बताया कि वो that is the secondary complication. अगर डिस्क कंप्रेस कर रही है तो डिस्क बल्ज हो रही है तो नर्व कंप्रेस कर गई है। अगर मसल्स पीछे हमारी एक साइड में हिप मसल्स होती है Piriformis, अगर वो टाइट हो रही है, शॉर्टनिंग हो रही है, तो उसकी वजह से नर्व पिंच कर गई। तो साइन सिम्टम्स ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं। अगर वो नर्व डिस्क से कंप्रेशन कर रही है तो, या फिर मसल से कंप्रेशन आ रहा है तो, सिम्टम्स हो।
तो भी हाँ।
तो हमें ये सबसे पहले ये देखना है कि क्लिनिकली असेसमेंट में कि वो एग्जैक्टली फॉल्ट कहाँ पे है, रूट कॉज क्या है। तो अकॉर्डिंग टू that जो है वो ये पता लगता है कि हमारा फॉल्ट डेली लिविंग एक्टिविटीज़ से आ रहा है या हमारी लाइफ स्टाइल की वजह से आ रहा है, या फिर कई जो है यंगस्टर्स में जिम में जो है वो बहुत ज़्यादा ओवर एक्सरसाइज करके ओवर यूज हो जाता है, तो उसकी वजह से हैवी वेट लिफ्ट करते हैं, कभी-कभी डेड लिफ्ट करते हैं जिसमें वो बल्जिंग होती है। तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कि जो हमारी कोई डिफॉर्मिटी डेवलप हो रही है, सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर हम गलत तरीके से बैठते हैं तो हाँ, तो हमारी स्पाइन में कोई डेविएशन हो रहा है, कोई स्पाइन में फॉल्ट हो रहा है, तो वो that is the correction of sitting fault.
ये बहुत ज़रूरी है।
And secondary जो उसकी वजह से अगर कोई मस्कुलर वीकनेस आ रही है तो उसमें हमें वो मसल्स की स्ट्रेंथनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा है कि सिटिंग फॉल्ट को करेक्ट किया जाए, जिसकी वजह से डिस्क कंप्रेशन हो रही है और उसकी वजह से नर्व कंप्रेशन कर रही है।
ठीक है,
अगर कोई फॉल्ट नहीं है, डिफॉर्मिटी अगर कोई नहीं है और उसके साथ में अगर मस्कुलर वीकनेस की वजह से, जिसकी वजह से हम अगर बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ करते हैं और वहाँ पे जाके मसल्स का एंड्योरेंस वीक पड़ जाता है और डिस्क बल्ज हो जाती है, उसके बाद जाके sciatica प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, तो फिर हमें वो मसल्स की स्ट्रेंथनिंग बहुत ज़रूरी है, एक डॉक्टर के सुपरविजन में, एक अपने फिजियोथेरेपिस्ट के सुपरविजन में, जो क्या हमें एक्सरसाइज करनी है, स्ट्रेचिंग बहुत ज़रूरी है, तो वो उसके लिए आपको वो फॉल्ट करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट मैं यहाँ पे एक बताना चाहूँगा कि जो हमारी Piriformis मसल्स है वो हाईली सेंसिटिव मसल्स है, जो हमारी हिप मसल्स कह सकते हैं।
जी।
एक साइड में क्रॉस मसल्स होती है जिसके नीचे से सियाटिक जा रही होती है, एक ब्रिज बनता है जिसके नीचे से नर्व जा रही है। अगर वो मसल्स हाइपरटोनिक हो जाती है, उसकी टोन हाई हो जाती है और नीचे से नर्व दबा रही है, तो हमें उस मसल्स को रिलीज़ करना बहुत ज़रूरी है, उस मसल्स को स्ट्रेच करना बहुत ज़रूरी है।
ज़रूरी है।
अपने घर में सेल्फ स्ट्रेचिंग, डॉक्टर जैसे आपके फिजियोथेरेपिस्ट जैसे आपको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, अकॉर्डिंग टू that आपको स्ट्रेचिंग बहुत ज़रूरी है। और अपनी खान पान को बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस देना।
उस पर एक अलग सवाल है हमने रखा हुआ खान पान क्या होना चाहिए। तो अभी हमने ये देखा कि जो सावधानियाँ आप बता रहे हैं दर्शकों के लिए कि गलत पोस्चर में काफ़ी देर रुकना या वेट लिफ्टिंग गलत तरीके से या जर्क के साथ करना नहीं होना चाहिए।
हाँ। हाँ। जो जर्की मूवमेंट्स हैं वो अवॉइड करना है, like sudden 45 degree forward bending,
अचानक झुक गए आप नीचे का जी।
अचानक हम जो फॉरवर्ड बेंडिंग लेते हैं वो उसमें क्या होता है कि अगर हम राइट साइड झुके तो जो डिस्क है वो लेफ्ट साइड बल्ज हो जाएगी, आपकी लेफ्ट साइड में पेन आना शुरू हो जाएगा।
में पेन शुरू हो जाएगा।
तो ये सबसे खतरनाक एंगल होता है कि कभी हम खड़े होके एक साइड से कुछ भी काम करना शुरू करते हैं, एक साइड से हमने कोई वजन उठा लिया और जिसकी वजह से वो है वो अपोजिट साइड कंप्रेशन हो गया। कंप्रेशन तभी होगा जब वो मसल्स वीक है, कुछ ना कुछ फॉल्ट है तो कंप्रेशन होगा। तो वो आ, उसको हमें आ, कुछ ऐसी सावधानियां बरतनी ज़रूरी है कि एक बार अगर बल्जिंग हो गई है, एक बार अगर वो कंप्रेशन आ गया, अगर वो ठीक होने के बाद अगर हमने कुछ प्रिकॉशंस नहीं लिए तो ये दोबारा हो जाएगा। तो हमें मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है उस सेगमेंट पे, पर्टिकुलर सेगमेंट
तो डॉक्टर साहब बात हो रही थी सावधानियों की, वो हम तो कहते ही हैं सावधानियाँ आपकी हटी तो दुर्घटना घटी।
पे। या तो
तो अब वही आते हैं कॉम्प्लिकेशंस की तरह, अगर हमने सही सावधानियाँ नहीं बरती या सही तरीके से इलाज नहीं किया तो क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है sciatica में आगे चल के?
कॉम्प्लिकेशंस में तो सबसे ज़्यादा यही देखने को मिल रहा है कि आपकी सबसे पहले तो प्रोडक्टिविटी पे फ़र्क पड़ता है, वर्क एफिशिएंसी रिड्यूस हो जाती है और इन सब पेन की वजह से जो कि देखा जाए तो हमने खुद ही उनको इनवाइट किया है कुछ ना कुछ अपनी लाइफस्टाइल फैक्टर्स और फॉल्टी लाइफस्टाइल की वजह से, तो वो वही हमारी धीरे धीरे क्या होता है कुछ स्ट्रेस का कारण बन जाता है कि वो वो उनकी वजह से हम जो है चिड़चिड़े हो जाते हैं।
फर्क पड़े
तो एक तो ये सबसे बड़ा हमारी प्रोडक्टिविटी पे फ़र्क पड़ेगा। सेकेंडली जो हम सिम्टोमेटिक कहते हैं तो उस सिम्टोमेटिक में क्या है कि अगर नर्व ब्रेन से दबे या डिस्क से दबे या वो किसी मसल से दबे, दबती तो बेचारी नर्व है।
न भी है, सही बात।
तो जब नर्व दबती है तो जो उसका इमेजिनरी कि अगर कोई हमारा करंट अगर हंड्रेड मिली एम्पियर का करंट अगर आ रहा है और वो अगर वो कोई वायर अगर दब जाता है तो उसका कुछ करंट रिड्यूस हो जाता है और वो वहाँ पे जाके उसका सप्लाई अफेक्टेड होने की वजह से वो चीज़ जहाँ पे टर्मिनल रेंज पे जाके हमें प्रॉब्लम शुरू करती है। लाइक that अगर हमारी मसल्स की प्रॉपर वहाँ पे नर्व की वजह कोई कम करंट नहीं आ पा रहा है तो धीरे धीरे मसल्स में एक वीकनेस आनी शुरू हो जाएगी, एक शॉर्टनिंग शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारी रेंज अफेक्टेड होगी, मोबिलिटी लॉस होगी और आफ्टर सम टाइम्स धीरे धीरे वो क्या है, एक न्यू प्रॉब्लम को इनवाइट करेगी लाइक पैरालिसिस, जिससे आप चल ही नहीं पा रहे। तो जब मैं देख रहा हूँ कि जो हमारे पास अभी यंग जनरेशन जो बिलो थर्टी इयर्स 85 परसेंट पेशेंट हम क्लिनिक में उनको देख रहे हैं, तो वो क्या है, वो कोई डिजनरेशन नहीं है, कोई एजिंग फैक्टर नहीं है, that is the totally faulty life style.
नहीं
Due to faulty life style वो उनकी ये प्रॉब्लम आ जाती है और वो खड़े नहीं हो पाते। पाँच पाँच मिनट का, दस दस मिनट का उनका इंड्योरेंस रह जाता है, वॉकिंग इंड्योरेंस, स्टैंडिंग इंड्योरेंस। तो ये एक बहुत बड़ा एक सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशंस में ये कॉम्प्लिकेशंस में काउंट होता है।
सही बात,
एंड numbness, अगर कभी जस्ट इमेजिन कि अगर कोई डायबिटीज़ वाले पेशेंट को अगर ये होता है तो उनकी डायबिटिक न्यूरोपैथी अगर उनको है और साथ में अगर sciatica का न्यूरोपैथी हुआ है और उसकी वजह से अगर numbness आ रही तो उनको यही नहीं पता लग रहा है कि पैर में हमारे को कुछ सेंसरी है कि नहीं है, तो ये भी एक बहुत बड़े कॉम्प्लिकेशंस में काउंट होता है।
उनके लिए और प्रॉब्लम है, सेंसेशन है कि नहीं है। बिल्कुल
तो वो आ, सोचने और समझने की बात है कि इसमें ये एक प्रॉब्लम ही नहीं है, एक बहुत बड़ी सिंड्रोम के तौर पे इसको हम काउंट करते हैं।
प्रॉब्लम है। तो जैसे डॉक्टर साहब से हम बात कर रहे हैं sciatica pain पे, हमने ये जाना कि हम अगर थोड़ा सा भी इसके इलाज में गलत इलाज करते हैं या नज़रअंदाज करते हैं तो हमारा प्रोडक्टिविटी क्या, चलना फिरना भी बंद हो सकता है। तो हमारी चर्चा जारी है, यहाँ एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आप बने रहिए health coach के साथ।
बदलती लाइफस्टाइल में बीमारियों से कैसे रहें दूर और कैसे रखें अपने आप को एकदम फिट, जानने के लिए देखना न भूलें आर के रैना के साथ कार्यक्रम health coach प्रत्येक रविवार रात्रि 10 बजे से सिर्फ Disha TV पर।
स्वागत है आप सबका ब्रेक के बाद, हमारी चर्चा जारी है डॉक्टर Abhishek Pratap के साथ। डॉक्टर साहब आपका भी स्वागत ब्रेक के बाद।
Thank you.
अभी हम समझ गए हैं, दर्शक भी समझ गए होंगे कि इनके मुख्य लक्षण क्या हैं sciatica pain के, या क्या सावधानियां बरतनी है। जब आपके पास पेशेंट आता है तो उसका डायग्नोसिस कैसे होता है, कैसे समझ में आए कि ये sciatica pain ही है?
डायग्नोसिस इसका काफ़ी सिंपल डायग्नोसिस है। क्लिनिकली असेसमेंट में पता लग जाता है कि sciatica डिस्क कंप्रेशन की वजह से आ रहा है, डिस्क बल्जिंग की वजह से आ रहा है, या मसल्स Piriformis की शॉर्टनिंग की वजह से आ रहा है, या फिर कोई भी दूसरा कारण होता है तो वो हमें 90 परसेंट क्लिनिकली पता लग जाता है। अदरवाइज़ वो हम एक्सरे कराते हैं तो उसमें अगर कोई डिफॉर्मिटी से रिलेटेड होता है तो उसी में पता लग जाता है। और कुछ अगर डाउट लगता है तो then go for MRI. तो डायग्नोसिस इसका इजी है, पेशेंट अपने आप में भी कभी-कभी वो डायग्नोस कर ही लेते हैं, अपने आप बोलने लगते हैं हमें तो sciatica हो गया। तो वो ये एक अवेयरनेस अगर है, अगर ऐसे अगर अपने आप में कुछ अगर कर सकते हैं तो वो भी अच्छा है कि ताकि किसी गलत ट्रीटमेंट लेने की बजाय वो अपने आप अगर एक सही डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो एक उनका एक राइट वे में ट्रीटमेंट चलेगा। एक फिजियोथेरेपिस्ट जो है उनको किस तरीके से वहाँ पे वो मसल्स को रिलेटेड प्रॉब्लम है या Disc से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उनको वो गाइड करेगा।
जी, ये आपने सही कहा कि खुद इसका निर्णय नहीं लेना है कि sciatica pain है, आपको थोड़ा सा पेन हुआ, numbness हुई तो sciatica का इलाज आपने चालू कर दिया।
तो ये हाँ हाँ हाँ
ज़रूरी आप किसी विशेषज्ञ को ही दिखाएं।
हाँ।
तो ये हुआ डायग्नोसिस का। मैं डॉक्टर साहब, आपका जो ये चमत्कार कैसे होता है कि बिना ऑपरेशन और बिना किसी और इंटरवेंशन के पेशेंट मोबाइल भी होता है और ठीक होते हैं,
चमत्कार कह सकते हो हमारा जो सबसे ज़्यादा हमारी स्पेशलिटी है वो मैनिपुलेशन है, जिसमें हम सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे अच्छा तो हमारा ये होता है कि हम पहले असेसमेंट देखते हैं कि एग्जैक्टली रूट कॉज क्या है।
क्या है?
रूट कॉज समझ में आ गया, ट्रीटमेंट वहीं पे छिपा हुआ है। अगर कोई डिफॉर्मिटी से रिलेटेड रूट कॉज है, जैसे हमारी जो अप स्लिप डाउन स्लिप, जैसे मैंने बताया कि पीछे वॉलेट रखा है तो हिप अप स्लिप हो गया है, एक तरफ से क्रॉस लेग करके ज़्यादा बैठते हैं तो मोस्टली फीमेल में उधर से बेस लाइन जो डिस्टर्ब हो गई, तो वो जब तक हम उसको करेक्ट नहीं करेंगे तब तक हम Disc को ठीक नहीं कर सकते, और Disc जब तक ठीक नहीं हो रही वहाँ से बल्जिंग तब तक वहाँ से वो नर्व को ठीक नहीं कर सकते। तो वो एक डिफॉर्मिटीज़ से रिलेटेड है, तो डिफॉर्मिटी पहले करेक्ट करना है। मस्कुलर वीकनेस की वजह से अगर डिस्कम्प्रेशन हुआ है तो हमें वो मसल्स की स्ट्रेंथनिंग सबसे इम्पोर्टेंट है, और वहाँ पे Disc को जो बल्जिंग है वो वहाँ से डिकम्प्रेस करके वहाँ की मसल्स को हम स्ट्रॉन्ग करके वहाँ से उसको करेक्ट करते हैं। एंड सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि जब हम किसी एक लेग में प्रॉब्लम है और हम ट्रीटमेंट दे रहे होते हैं कि केवल राइट लेग में ही प्रॉब्लम है तो हम उसी पे ही फोकस करते हैं, ऐसा नहीं है।
करने हैं।
जब भी कभी प्रॉब्लम होती है तो हमें पूरे एंटायर सिस्टम को देखना होता है कि दोनों साइड की लेग्स में उसकी स्ट्रेंथनिंग करानी है। काइनेटिक चेन होती है, हमारी ह्यूमन बॉडी काइनेटिक चेन होती है, उसको करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिसमें हम उसको साथ में उसमें नी भी इन्वॉल्व है, हिप जॉइंट भी इन्वॉल्व है, स्पाइन लोअर बैक भी इन्वॉल्व है, और साथ साथ जो अगर डिफॉर्मिटी है तो मिड कॉम्प्लेक्स अपर कॉम्प्लेक्स भी इन्वॉल्व होते हैं। तो हमें उन सबको ट्रीट करते हैं। तो वो हमारी मैनिपुलेशन जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट उस जगह डिफॉर्मिटी, उस जगह की वीकनेस को और उस जगह को करेक्ट करते हुए हम उसको ट्रीट करते हैं।
ठीक है।
तो इसमें कई सारी टेक्निक्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स हैं, जिसमें वो असेसमेंट में हमें पता लग जाता है कि आगे कौन, कौन सा कॉम्प्लेक्स वीक है, उसको हमें ट्रीट कैसे करना है।
डॉक्टर साहब, हम जब डिस्कस कर ही रहे थे प्रोग्राम के ओपनिंग में तो आपने बोला था कि ज़्यादा जो बहुत बड़ा कारण है हमारे रोज़मर्रा की लाइफस्टाइल है वो है, तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कौन सा डाइट और किस तरह का लाइफस्टाइल हमारा हो ताकि sciatica और और जितने भी रिलेटेड इश्यूज़ हैं हमारी लाइफ में ना आए।
तो इस sciatica को ना हो इसके लिए हमारे पास अगर कई सारे सेल्फ ट्रीटमेंट के तौर पे, जैसे कि आपका <clears throat> डेली रूटीन में आपको जनरल बॉडी स्ट्रेचिंग करनी है, जिसमें लेग स्ट्रेचिंग है, स्पाइन स्ट्रेचिंग है, ट्विस्टिंग है, टर्निंग है, तो उन सब की स्ट्रेचिंग से मसल्स जो है फ्लेक्सिबल रहेंगी और एक पर्टिकुलर सेगमेंट पे ओवर प्रेशर नहीं पड़ेगा। एक नॉर्मल वे में आप उससे टच में रहना चाहिए। दूसरा ये, अगर इसमें हम इतनी सारी चीज़ें करते हैं और खान पान अगर हमारा अगर फॉल्टी है तो हमें मिनरल्स नहीं मिलेंगे, न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, प्रोटीन नहीं मिलेगा, तो वो वहाँ मसल्स को न्यूट्रिशन नहीं प्रोवाइड होगा, तो वो वहाँ पे वीकनेस आनी शुरू हो जाएगी। तो उसके लिए हमें सबसे ज़्यादा मैं रिकमेंड करता हूँ ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा लेने चाहिए, मल्टीग्रेन आटे को ज़्यादा यूज करना चाहिए, एंड रागी, रागी में कैल्शियम बहुत है और कैल्शियम रिच फूड जो है, फाइब्रस फूड जो है, उन सबको हमें ज़्यादा उसमें यूज़ करना चाहिए खाने में। तो वो क्या है कि एक मसल्स को एक टाइम टू टाइम जो है न्यूट्रिशन मिलता रहेगा और जिसकी वजह से वो मसल्स एक हेल्दी रहेगी। और साथ साथ आप उसको इनपुट आउटपुट रेशियो जो है वो बैलेंस करके चलना है कि हमें खाया पिया है तो हम उसको एवरी डे उस तरीके से कैसे कंज्यूम किया जाए, कैसे उसको मसल्स को हमें हेल्दी रखना। तो उसमें स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज है, जनरल एक्सरसाइज करो, माइल्ड टू मॉडरेट करो, बहुत हैवी एक्सरसाइज ना करो जिसमें जिम में जाके पता लगता है कि हम पंद्रह दिन में ही वो हैवी वेट लिफ्टिंग शुरू कर देते हैं और मसल्स का एंड्योरेंस होता नहीं है, और क्या होता है कि पीछे से बैकअप नहीं मिलता है और वो डिस्क जो है बल्ज हो गई और उसने सीधा नर्व को प्रेस करना शुरू कर दिया।
करेक्ट।
जो हमारी Piriformis muscles है, जो यहाँ से जिसकी मैं बात कर रहा था Piriformis सिंड्रोम, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या है कि अगर हम एक ही पोजीशन में ज़्यादा देर बैठ रहे हैं और अगर उसकी मसल्स की अगर हम स्ट्रेचिंग नहीं कर रहे हैं तो धीरे धीरे वो शॉर्टिंग फेज में चली जा रही है, तो उसकी वजह से वो हमारे, तो हमने ये देखा है कि जो फॉल्ट आ रहा है उसके साथ साथ उसको अकॉर्डिंग टू that हमें ट्रीट करना है, स्ट्रेचिंग करना है और वहाँ पे हमें उसको अपनी हेल्दी लाइफ स्टाइल को मेंटेन करना है।
जी। तो हल्का फुल्का व्यायाम ज़रूरी है, गलत तरीके से बैठना, सोना, इसको अवॉइड करना, या जर्क के साथ कोई वेट नहीं उठाना या कोई काम नहीं करना।
एग्जैक्टली।
डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पे, क्योंकि ये विषय आज का नहीं है, लेकिन देश में कोरोना का प्रकोप है, तो मैं चाहूँगा आप एडवाइस दें कि क्या करना चाहिए जो हम इससे बचे रहें, इन्फेक्शन ना फैले, क्योंकि हम एक क्रिटिकल स्टेज में एंटर कर रहे हैं। तो उसमें मैं ये चाहूँगा कि दर्शक भी उसको ध्यान से सुने और उन सावधानियों को अपनाएं।
आ, ये रैना जी आपका बहुत अच्छा सवाल है और मैं एज ए डॉक्टर ये एडवाइस करना चाहता हूँ अपनी सभी दर्शकों को कि आप बहुत ज़्यादा पैनिक मत होइए। अगर मैं एज ए डॉक्टर अगर मैं पैनिक होऊंगा तो मैं कैसे ट्रीटमेंट दे सकता हूँ। तो आपको पैनिक ना हो के आपको सावधानियाँ रखनी बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए ये है कि आप ज़्यादा पैनिक होके स्ट्रेस में मत जाओ, क्योंकि स्ट्रेस भी एक जो है कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी को हिट करता है और जब हमारी इम्यूनिटी वीक हो जाती है तो डेफिनेटली कई सारी प्रॉब्लम्स अटैक करती हैं। तो कोरोना के केस में ये सबसे ज़्यादा देखने को मिला है कि जिनकी इम्यूनिटी वीक है उनको ये प्रॉब्लम उन, उनको ज़्यादा नुकसान हो रहा है as compare than strong immunity person. तो अगर मैं एक सिंपल वे में अगर कुछ एडवाइस करूं तो वो सबसे ज़्यादा जानने की बात है कि हमारी जो भारतीय संस्कृति को भी अगर सही से पहचान लिया जाए, अगर देख लिया जाए तो 90-95% कोरोना से बचाया जा सकता है अपने आप को। पहले क्या था कि शूज़ को बाहर उतार के रखो, घर में आप दूसरे, उनको शूज़ को यूज़ करो, दूर से हम नमस्ते करो,
लाते ही नहीं थे सर, उसमें जब बाहर से ही शूज़ लाते ही नहीं थे अंदर। सही बात
लाते ही नहीं थे। तो वो जब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ग्राउंड से रिलेटेड जो अगर सॉइल में है तो वो अंदर एंटर ही नहीं करेगी, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट।
नहीं करेंगे। किचन में भी जाने से पहले हाथ का या खाने पीने के वजह भी करते थे
किचन में जाने से पहले, कुछ सब्जी काटने से पहले, कुछ बनाने से पहले आप हाथ धुलना, ये पहले बहुत कुछ था।
था
और हम जब मिलते थे तो नमस्ते की जो थी, हमारे मोदी जी ने बहुत ज़्यादा इसके लिए प्रमोशन किया था। अभी नमस्ते ट्रंप भी वो एक कैंपेन था, तो वो ये भी एक हमारी संस्कृति का पार्ट है।
चला
तो अगर हम कुछ भी कर रहे हैं तो हमें अपना हैंड वॉश करना है। हम अपने क्लिनिक में सभी पेशेंट्स का, उन सबका बहुत केयर करते हैं, इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हैं कि वहाँ पे सरफेस एरिया है, बार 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 उसको एक अल्कोहल से और सैनिटाइज़र से हम उसको साफ़ कराते हैं।
साफ करते।
आप भी अपने उसको रखिए और अपने जब किसी एक पेशेंट से या किसी आ, उसको हम छूते हैं तो बार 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 उसको अपने हैंड्स को वॉश करना है। तो इसी तरीके से आप भी अगर कोई पब्लिक डीलिंग करते हैं तो आपको घर पे आके एक बार अपना नहा लीजिए, ताकि वो जितना भी कोई टच है वो आप उससे बचाया जा सके। और अपने हैंड वॉश को बार बार करते रहिए और जो है प्रॉपर कीजिए। और सिंपल अगर साबुन से और किसी से आप कर सकते हैं तो वो भी चलेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा अवेयरनेस के लिए यह है कि आपका क्लोज कांटेक्ट जो है वो अवॉइड कीजिए और जो भी है दूर से ही नमस्ते कीजिए।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने अपना लाभदायक हमें जानकारियाँ दी और बहुमूल्य टाइम भी इस प्रोग्राम को दिया। health coach से जुड़ने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं nine five four zero double three nine three six one पे। आप हमें मेल भी कर सकते हैं, हमारा ईमेल एड्रेस है info at media research academy dot com.
ये एपिसोड अगले हफ्ते से आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं। सो कोरोना से बचने के लिए भीड़ भाड़ वाली जगहों पे ना जाएं, हाथ मिलाने से अच्छा है कि नमस्ते बोल के काम चलाएं, अपने हाथों से अपनी नाक या आंखें ना छुएं, बार बार हाथों को साबुन से अच्छी तरह से धो लें। मैं भी अब नमस्ते ही करता हूं क्योंकि चलने का समय हो गया है। फिर मिलते हैं अगले रविवार को नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, खुश रहें और देखते रहें health coach सिर्फ Disha TV पे। नमस्कार।